इंद्रेश कुमार का बयान आपने सुना। आगे बढ़ते हैं, इस वक्त एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। दिल्ली में जल संकट लगातार बरकरार है। आप जानते हैं कि दिल्ली के कई इलाके ऐसे हैं जो पानी के लिए तरस रहे हैं। दो राज्यों की लेकर इस पर सियासत लगातार जारी है। कई दिनों से जल संकट बरकरार है दिल्ली में, लेकिन अभी तक इस समस्या का समाधान नहीं हो पाया है। दिल्ली वालों के लिए ये जल संकट बड़ी आफत बना हुआ है। दिल्ली में कई दिनों से जल संकट के बारे में सोचा जा रहा है, लेकिन समाधान नहीं। आज यमुना रिवर बोर्ड की बैठक संभावित है। supreme court ने कल दिए थे बैठक के निर्देश। खबर ऐसी थी क्योंकि हिमाचल प्रदेश की तरफ से पहले यह कहा गया था कि हम पानी रिलीज करेंगे, लेकिन बाद में मना कर दिया गया। फिर supreme court के आदेश के बाद ही ये यमुना रिवर की बैठक हो रही है बोर्ड की, यमुना रिवर बोर्ड की बैठक है और उसमें दिल्ली की जो समस्या है पानी को लेकर उस पर खासतौर पर चर्चा की जाएगी। supreme court के कल दिए गए निर्देश पर यह बैठक होने जा रही है क्योंकि दिल्ली में जल संकट इस भीषण गर्मी में लगातार गहराता जा रहा है। कई इलाकों में जो तस्वीर इस वक्त आप News 24 पर देख रहे हैं, यही तस्वीर है जो चिंताजनक है। टैंकर के सहारे बरसों जिंदगियां गुजार रहे हैं लोग और ये स्थिति है कि टैंकर में पानी आता है लेकिन वो पूरी तरीके से सभी की प्यास बुझा पाए या सभी के उपयोग में आ पाए ये असंभव है क्योंकि पानी बहुत लिमिटेड है और लोग वहां पर बहुत ज्यादा हैं। जब News 24 ने उन लोगों से, महिलाओं से बात की जो मारामारी करते हैं क्योंकि ऑप्शन कुछ है नहीं, जो पहले अपना पाइप डाल देता है टैंकर में उसके पास पानी आ जाता है, जो पीछे रह जाते हैं वो बेचारे पानी के लिए तरसते रह जाते हैं। कई बार इतनी मारपीट भी हो जाती है, लोग चोटिल भी हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं और ये मात्र इसी बरस की समस्या नहीं है। हर बार भीषण गर्मी में दिल्ली प्यासी और ज्यादा नजर आती है। वैसे तो हर वक्त कई इलाके ऐसे हैं हर साल और हर वक्त पानी की समस्या वहां पर बनी रहती है। तो ऐसे में जहां हम बार-बार कह रहे हैं कि दिल्ली जो कि भारत की देश की राजधानी है, वहां से दो सरकारें चलती हैं, एक केंद्र की सरकार है, दूसरी राज्य सरकार है, उसके बाद भी दिल्ली के कई इलाके प्यासे हैं। समाधान तो है नहीं लेकिन सियासत चरम पर है। supreme court को दखल देना पड़ा है क्योंकि दिल्ली सरकार खुद जा पहुंची। supreme court कहा कि कम से कम इस महीने हमें हरियाणा और हिमाचल प्रदेश से कहा जाए कि एक्स्ट्रा पानी रिलीज किया जाए ताकि दिल्ली वाले जो लोग हैं जिन इलाकों में पानी की कमी है वहां पर पूर्ति की जाए, लेकिन हिमाचल प्रदेश ने मना कर दिया। इसलिए आज यमुना रिवर बोर्ड की बैठक होने जा रही है। यमुना रिवर बोर्ड इस पर आ, समाधान निकालने की कोशिश करेगा supreme court के निर्देश पर। तो supreme court ने कल बैठक के निर्देश दिए थे। विमल कौशिक इस वक्त दिल्ली हरियाणा बॉर्डर से हमारे साथ मौजूद हैं। विमल और दिव्या भी मेरे साथ जुड़ गई हैं, दोनों से हम बात करेंगे। पहले विमल का रुख कर लेते हैं। विमल के पास इस दिल्ली जल संकट को लेकर क्या इंफॉर्मेशन है? विमल।
जी बिल्कुल, देखिए विपनेश, मैं इस वक्त दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पर हूं और हम ये रियलिटी चेक करने आए थे कि आखिरकार जिस तरीके की बातें की जा रही हैं दिल्ली सरकार की तरफ से कि हरियाणा की तरफ से पानी कम छोड़ा जा रहा है या फिर रास्ते में पानी चुराया जा रहा है, तो जहां तक चोरी की बात है, पानी चोरी की, तो उसको लेकर दिल्ली पुलिस लगातार अपने इलाके में, करीब पंद्रह किलोमीटर का इलाका दिल्ली पुलिस का ये पड़ता है। और ये देखिए मैं बॉर्डर की तस्वीर दिखाऊंगा, ठीक सामने बैरिकेड भी दिख रहे होंगे, दिल्ली हरियाणा बॉर्डर है सोनीपत और दिल्ली का। यहाँ पर भी लगातार पुलिस जो है पूरे इलाके में पंद्रह किलोमीटर के इलाके में गश्त कर रही है। और दूसरी तरफ की तस्वीर दिखाता हूं उस मुनक कैनाल की, जिसके जरिए दिल्ली को पानी दिया जाता है हरियाणा की तरफ से या हिमाचल की तरफ से जो बात चल रही थी, जो पानी आएगा वो भी इसी कैनाल के जरिए आना था। तो ये एक पक्की कैनाल है जो सीधे सीधे हरियाणा से जो पानी आता है उसमें पूरी तरीके से ये पानी दिल्ली की तरफ जाता है और इस वक्त फुल ये जो कनाल है पूरी तरीके से फुल चल रही है। इसके अलावा इसी के साथ में एक और कच्ची नहर भी है, उसमें भी जबरदस्त पानी छोड़ा गया हरियाणा की तरफ से, वो कनाल भी पूरी तरीके से लबालब है। और देखिए मैं दूसरी तरफ की तस्वीर में भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से पूरी कनाल जो है वो भी भरकर चल रही है। तो पानी की दिक्कत यहाँ नहीं है। जिस तरीके से अभी हालांकि दिल्ली सरकार लगातार ये बात कह रही है कि पानी नहीं छोड़ा जा रहा हरियाणा की तरफ से या फिर पानी चोरी और, और यही एक महीने बाद हालात पूरी तरीके से बदल जाएंगे। जब बरसात शुरू होगी तो यही दिल्ली सरकार ये कहती हुई नजर आएगी कि हरियाणा से जरूरत से ज्यादा पानी छोड़ दिया गया, जिसके चलते दिल्ली में पानी बहुत ज्यादा हो गया और बाढ़ जैसी नौबत आ गई। जब बारिशें शुरू हो जाएंगी तो ये तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी। तो लिहाजा इसमें केवल सियासत ज्यादा नजर आती है, क्योंकि हमने स्थानीय लोगों से भी जो बात की, जो हलालपुर गांव आगे पड़ता है ये कैनाल का, वहां पर लोगों का कहना था कि ये कैनाल जो है इसमें अगर किसान भी, क्योंकि अभी धान की फसल नहीं लगी, आसपास की खेती का पूरा इलाका देखे, आसपास तमाम खेती का इलाका, लेकिन कहीं भी खेत भी सूखे पड़े हैं, तो ऐसा भी नहीं कि यहाँ से किसान पानी चुरा रहे हों। और टैंकर, हाँ बिल्कुल इस टैंकर माफिया की बात लोगों ने भी मानी कि टैंकर यहाँ पर घूमते हैं, लेकिन उसको लेकर पुलिस लगातार गश्त कर रही है। पर सवाल यही है कि दिल्ली के उपराज्यपाल भी इस बात को कह चुके हैं कि 40 से 50 फीसदी पानी जो है वो वेस्ट होता है, अनअकाउंटेड है, यानी कि उसके बारे में जानकारी ही नहीं है। और जिस तरीके से दिल्ली सरकार, खुद मंत्री जो है आतिशी कह रही है कि 40 से 45 एमजीडी पानी की कमी हो रही है, लेकिन तस्वीर जो है वो इस तरह से नजर नहीं आ रही। दिल्ली के कई इलाके हैं जो बूंद बूंद को तरस रहे हैं, तो 960 एमजीडी पानी अगर दिल्ली सरकार सप्लाई कर रही है।
विमल, मुझे एक बात और बताइए, क्योंकि हिमाचल प्रदेश ने पहले ये कहा था कि हम पानी देने के लिए तैयार हैं, लेकिन बाद में मना कर दिया। इसके बाद supreme court के आदेश पर यमुना रिवर बोर्ड की बैठक होने जा रही है। हरियाणा की तरफ से क्या, हरियाणा सरकार क्या कह रही है, पानी रिलीज करेगी एक्स्ट्रा जो मांग की जा रही है दिल्ली सरकार की तरफ से या नहीं करेगी, क्या है इस पर अपडेट क्या है आपके पास?
देखिए, उसकी भी मैं इसलिए ये तस्वीरें आपको एक बार फिर से दिखाऊंगा कि हरियाणा सरकार इस वक्त ग्यारह सौ इकसठ एमजीडी पानी रोज रिलीज कर रही है और दिल्ली को जो जरूरत होती है वो एक हज़ार पचास एमजीडी पानी के आसपास है। तो हरियाणा से पानी पूरी तरीके से छोड़ा जा रहा है और इससे ज्यादा पानी अगर छोड़ा तो ये पानी कैनाल से ऊपर निकलकर और खेतों में पहुंच जाएगा आसपास, क्योंकि हमने पूरे इलाके में करीब आसपास पांच किलोमीटर के रेडियस में हमने आगे जाकर देखा है तो कैनाल में पूरा पानी ऊपर तक लबालब भरकर चल रहा है।
ठीक,
तो ऐसा नहीं है कि इससे ज्यादा पानी अगर छोड़ा जाएगा हरियाणा की तरफ से तो जाहिर तौर पर ये आसपास के लोगों को दिक्कतें हो सकती हैं।
ओके,
जी।
आप बने रहे। दिव्या भी मेरे साथ मौजूद है। दिव्या, विमल का ये कहना है कि जितनी जरूरत है उससे ज्यादा पानी छोड़ा जा रहा है हरियाणा की तरफ से, तो फिर ये दिल्ली में संकट क्यों गहराया हुआ है? दिल्ली सरकार ये क्यों कह रही है कि हरियाणा की तरफ से पानी कम छोड़ा जा रहा है? उन्होंने supreme court के दरवाजा खटखटाया और supreme court ने अब यमुना रिवर बोर्ड को बैठक करने के निर्देश दिए कि इसमें समाधान निकाला जाए।
बिल्कुल, देखिए दिल्ली सरकार चूंकि हरियाणा में बीजेपी की सरकार है इसलिए हरियाणा सरकार को जिम्मेदार ठहरा रही है। पहले दिल्ली सरकार ने यह कहा कि हिमाचल जो है वो अतिरिक्त पानी देने के लिए तैयार है, लेकिन अब हिमाचल साफ कर चुका है कि वो अतिरिक्त पानी नहीं दे चुका। ये समझना जरूरी है कि देखिए दिल्ली में कोई अपना जो जल का स्रोत है वो नहीं है। दिल्ली जो है वो आ, पूरी तरीके से घिरा हुआ है पानी को लेकर।
जी
वो पंजाब, उत्तर प्रदेश, हिमाचल और यूपी यहाँ पर निर्भर करता है और जब इतनी भीषण गर्मी है तो उन राज्यों को अपनी भी जरूरत है। ऐसे में वो बिना प्लान के आपको पानी नहीं दे सकते और इसी बात की जो पूरी तरीके से कल इनकार कर दिया हिमाचल सरकार ने। उन्होंने कहा कि हम आपको अतिरिक्त पानी नहीं दे सकते। अब सबसे बड़ी बात यह है कि पानी की जरूरत कितनी है। बारह हजार एमजीडी पानी की जरूरत है, यानी कि मिलियन गैलन पर डे, और आ रहा है हजार मिलियन गैलन पर डे। अगर हम देखिए आज दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी ने यह भी कहा है कि जितना पानी आ रहा है, टैंकर से जितना पानी चोरी हो रहा है या बर्बादी हो रही है, वो पानी की आपूर्ति दिल्ली वालों की पूरी नहीं करेगा। अब सवाल ये उठता है कि आपको पानी की आपूर्ति को पूरा करना है या जो लूप होल्स है उन या जो कमियां हैं उसको दूर करना है। आप कमियों को दूर नहीं कर रहा है कोई भी। मैं सिर्फ दिल्ली सरकार की बात नहीं कर रही हूँ, या हरियाणा सरकार की देखे, हिमाचल सरकार की देखे, केंद्र सरकार इसमें क्या कर रहा है। जाहिर तौर पर जब दिल्ली जैसी जगह पर जो देश की राजधानी है इस तरह की भीषण समस्या आती है तो उसका भी पूरी तरीके से जिम्मेदारी बनती है कि वो जो समर एक्शन प्लान है, दिल्ली के उपराज्यपाल हर बात को लेकर आरोप तो जरूर लगा रहे हैं, लेकिन एक्शन क्या लिया जा रहा है। देखिए इस वक्त मैं दिल्ली के चाणक्यपुरी में हूं और चाणक्यपुरी वो इलाका है, बहुत पॉश इलाका माना जाता है, सारी एम्बेसीज यहाँ है, ब्रिटिश स्कूल जो है वो मेरे ठीक सामने है, लेकिन उसका एक ये भी इलाका है क्योंकि सबसे ज्यादा जो मार पड़ रही है वो दिल्ली की गरीब जनता को पड़ रही है।
जी।
एक तो भीषण गर्मी और दूसरा दिल्ली में गहराया जल संकट। पानी का बंटवारा कैसा हो, ये राजनीतिक दल इसमें अपनी तीखा टिप्पणी, आरोप प्रत्यारोप करिए, लेकिन देखिए ये देखिए आप किस तरीके से यहाँ पर पानी के कंटेनर्स बिछे हुए हैं सड़क के दोनों तरफ। इतनी बड़ी तादाद में यहाँ पर बाल्टियां, गैलन्स जो है वो बिछे हुए नजर आ रहे हैं। अभी मेरे सामने यहाँ पर टैंकर आया था और जैसे ही टैंकर आया इस कदर लोग जो है, बच्चे, बूढ़े, महिलाएं इस कदर भाग रहे थे जैसे कि उनको ऑक्सीजन मिल गया। और सोचिए इतनी भीषण गर्मी में पानी की एक एक बूंद के लिए ये दिल्ली वाले जूझ रहे हैं। टैंकर के ऊपर लोग चढ़ गए और जो टैंकर के वॉल्व होते हैं उसमें अपना पाइप लगाने को बेकरार थे क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा संख्या में पानी भर चुके। आप देखिए पूरी जो बाल्टियां हैं इस वक्त लबालब भरी हुई हैं। अब यहाँ पर काफी हद तक मुझे संतुष्टि नजर आ रही है, महिलाएं बहुत ज्यादा संतुष्ट हैं। ये कह रही है कि हमने तो इससे अपना रिश्ता जोड़ लिया है टैंकर से, यानी कि जो मजबूरी है उससे समझौता कर लिया है। अब इन्हें कोई उम्मीद नहीं है कि यहाँ पर कभी वाटर पाइपलाइन आएगी, सीवर की पाइपलाइन आएगी, क्योंकि 30 साल से ये इन्हीं हालातों से जूझ रहे हैं, पूरी तरह से टैंकर पर निर्भर करते हैं। लेकिन हमारी सरकारें क्या कर रहे हैं, हमारी प्रशासन क्या कर रहे हैं, वोट लेकर चले जाते हैं और ये कहते हैं कि आपको जो जरूरी सुविधाएं हैं वो मुहैया कराई जाएंगी। लेकिन हो क्या रहा है, जब भीषण गर्मी है, जाहिर तौर पर भीषण गर्मी होनी थी, समर एक्शन प्लान एक्टिव क्यों नहीं हुआ? पहले ही सरकारों को इस तरीके के निर्देश क्यों नहीं दिए गए कि अगर ऐसी समस्या आती है तो आप हमें अतिरिक्त पानी दे दीजिए? और अगर अतिरिक्त पानी दूसरे राज्यों की तरफ से नहीं आ रहा था तो जो पानी की बर्बादी हो रही, कल भी इतनी सारी तस्वीरें सामने आई, निजामुद्दीन में जो वाटर पाइपलाइन है वहां से पानी का रिसाव हो रहा है।
ठीक है
अगर हम उस बूंद बूंद को भी बचा पाते हैं तो भी हम कई कई बड़ी तादाद में पानी।
दिव्या, एक बड़ी खबर है, मैं रुक कर लेती हूँ। विमल और दिव्या दोनों आप मेरे साथ बने रहे। एक बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। इस बीच दिल्ली जल संकट पर हिमाचल के सीएम का बयान भी आ गया है। पानी न देने के आरोपों पर बोले हैं सीएम सुक्खू, supreme court को गलत जानकारी दी गई। ये हिमाचल प्रदेश के सीएम का कहना है कि supreme court को गलत जानकारी दी गई है। हमने पानी छोड़ने के आदेश दे रखे हैं, हमने कहीं भी पानी को नहीं रोका है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का यह कहना है कि हमने पानी कहीं नहीं रोक रहा, supreme court को गलत जानकारी दी गई है और पानी जो छोड़ना है उसके आदेश हमने दिए हैं। दिल्ली जल संकट पर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का ये बयान आ गया है, क्योंकि इससे पहले हम जानकारी दे रहे थे, ये जानकारी थी कि हिमाचल प्रदेश की तरफ से एक्स्ट्रा पानी रिलीज करने के लिए मना कर दिया गया है, इसलिए supreme court को यमुना रिवर बोर्ड को बैठक करने के निर्देश देने पड़े कि आप दिल्ली के जल संकट की समस्या का समाधान निकालिए। जब ये बात थोड़ी थोड़ी और बढ़ गई और सवाल उठने लगे तो हिमाचल प्रदेश की तरफ से खुद मुख्यमंत्री ने यह बयान दिया है कि हमने ऐसा कुछ नहीं कहा, supreme court को गलत जानकारी दी गई है। सुनिए क्या कुछ कहा गया है सीएम की तरफ से।
हमने पानी छोड़ा हुआ है। अब supreme court को इस बात की जानकारी देने की बात हमने वकीलों को कही है। जो हमने पानी छोड़ा हुआ तो उसमें हम तो देने को तैयार है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और क्यों लताड़ लगाई ये हमें समझ नहीं आ रहा। जब हमने पानी छोड़ने का आदेश दे दिया है और निश्चित रूप से पानी हरियाणा से होकर जाएगा, हमारा पानी कोई हम रोक के थोड़ी रखे हैं। हम तो बोलते हैं और जितना पानी लेना, दिल्ली भी हमारी राजधानी है, इस देश के नागरिक दिल्ली में भी रहते हैं और हमारा दायित्व भी बनता ही है, ये पुण्य का काम भी है।
तो इसमें अभी मुझे इस, इस बारे के फैसले का पता नहीं है कि किन परिस्थितियों में उन्होंने इस बात को कहा है और अगर ऐसी बात है तो हम उनको आश्वासन देते हैं कि हमारे पानी छोड़ा, हमने कोई रोका हुआ नहीं है।
ठीक है, सीधे मैं विमल का रुख कर।